किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube चैनल देहाती किसान साथी में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे धान की फसल में एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कब करना चाहिए। जैसा कि किसान भाइयों, धान की जब रोपाई होती है उसके 8 से 10 या 15 दिन के बीच जो यूरिया डालते हैं, नाइट्रोजन डालते हैं, उसके संग जिंक सल्फर डालते हैं, सभी उर्वरक खाद डालते हैं। लेकिन उसके अलावा जो हमारी फसल 30 से 35 दिन के आसपास या 40 दिन के आसपास पहुंच चुकी होती है, उस समय भी कुछ एन पी के खाद का स्प्रे करने की ज़रूरत होती है। उसमें किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस की बात करेंगे। जैसा कि किसान भाइयों, नाइट्रोजन से हमारी फसल की बढ़वार अच्छे से होता है, अच्छे से विकास होता है और कल्लों की संख्या भी अच्छी होती है, खेत हरा भरा हमारा बना रहता है। इसके अलावा किसान भाइयों, जो एन पी के खाद हमारे आते हैं उनका स्प्रे करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब बात कर लेते हैं कि स्प्रे कब करना चाहिए। किसान भाइयों, जब हमारी फसल लगभग बालियाँ निकलने का समय नज़दीक आ चुका होता है, यानी जब फसल हमारी 50 दिन के आसपास लगभग पहुंच चुकी होती है, उस समय हमारी फसल में गबोट अवस्था चालू हो जाती है, यानी तने में बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं। उस समय किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर देना चाहिए। एन पी के जीरो बावन चौंतीस डालने से फ़ायदा क्या मिलता है? जैसा कि किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस में बावन परसेंट फास्फोरस पाया जाता है, चौंतीस परसेंट पोटेशियम यानी पोटाश की मात्रा पाई जाती है, जो कि इस समय जो तने में बालियां बन रही होती हैं सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। पौधा हमारा मजबूत बनता है, तने में बालियां जो अच्छे से बनेंगी, पौधा अच्छे से प्रकार से वहाँ पर मजबूत बनेगा, तो बालियां भी हमारी लंबी निकलेगी, मोटी निकलेगी और दाने का भराव भी अच्छे प्रकार से होगा। तो इसका स्प्रे किसान भाइयों ज़रूर कर लेना चाहिए। आप तोड़ के देखते होंगे तना, तो वहाँ पर मोटा मोटा तना होगा, तोड़ के देखते होंगे तो उसमें बालियाँ निकल रही होती है। जब किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर देंगे तो खेत में एकदम से बराबर मात्रा में आप देखते होंगे। कभी-कभी खेत में क्या होता है, किसान भाई सही खाद उर्वरक सही एन पी के का स्प्रे नहीं करते हैं, तो खेत में बराबर जो बालियां होती हैं उनका विकास वो नहीं निकल पाती हैं। कहीं पर ज़्यादा बालियाँ निकल आती हैं, कहीं खेत में निकली नहीं है, तो एक समान रूप से बालियाँ नहीं निकलती हैं, तो उससे पैदावार पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। हमारी पैदावार 15 से 20 परसेंट कम किसान भाइयों देखने को मिलती है। इसलिए किसान भाइयों तने में बालियाँ निकल रही होती हैं, यानी गबोट अवस्था जब प्रारंभ हो जाती है, गबोट अवस्था किसे कहते हैं किसान भाइयों? गबोट अवस्था करते हैं जो तने में बालियाँ बनना चालू हो जाती हैं। तो इस कंडीशन पे एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करना चाहिए। इसकी मात्रा की बात करें तो एक से डेढ़ किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसकी मात्रा ले लेना है और घोल तैयार करके अपनी धान की फसल में स्प्रे कर देना होता है। किसान भाइयों, पहले तो आपने बहुत प्रकार के फंगिसाइड, कीटनाशक दवा, खाद, जिंक, सल्फ़र, हुमिक एसिड, सागरिका आप डाला होगा। लेकिन स्प्रे के माध्यम से किसान भाइयों, जो हमारी ज़रूरत होती है, सूक्ष्म पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है तो इससे हमारा जो भोजन है वो अच्छी प्रकार से बनता है, बालियों तक पहुंचाने का काम भी अच्छी प्रकार से हमारी फास्फोरस करता है, जिससे बालियाँ लंबी निकलती हैं, दाने का भराव भी अच्छे से होता है, बालियाँ मोटी निकलेंगी, तभी किसान भाइयों पैदावार भी ज़्यादा मिलेगी। और किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं कि धान में स्प्रे करते समय गलतियाँ कौन सी नहीं करना है। ये गलतियाँ किसान भाइयों आपको भूल कर भी नहीं करनी होती हैं। किसान भाइयों, जब भी आप धान में स्प्रे करने जा रहे हैं, उस समय खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी ज़रूर होना चाहिए। अगर नमी की कमी रह जाती है तो वहाँ पर जो रिज़ल्ट अच्छा नहीं आ पाता है और बालियाँ हमारी छोटी रह जाती हैं तो ये भूल कर आपको स्प्रे भी नहीं करना होता है। और स्प्रे करते समय किसान भाइयों, आपको ध्यान देना है कि मौसम हमारा ठीक होना चाहिए, धूप हमारी चार से पाँच घंटे ज़रूर लगनी चाहिए, तभी अच्छी प्रकार से आपका रिजल्ट वहाँ पर देखने को मिलता है। किसान भाइयों, और बात करेंगे, जब हमारी धान की फसल में बालियाँ निकल आती हैं, तब भी किसान भाइयों एक स्प्रे करने की ज़रूरत होती है। उस स्प्रे का नाम है एन पी के जीरो जीरो पचास। एन पी के जीरो जीरो पचास में पोटास यानी पोटेशियम की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, पचास परसेंट होती है। और उस समय जब बालियाँ निकल आती हैं, सबसे ज़्यादा पोटास की आवश्यकता होती है, क्योंकि बहुत सारे किसान भाई हमारे यह ऐसे हैं कि धान रोपाई के समय पोटास नहीं डाल पाए हैं और जब धान की फसल हमारी 30 से 35 दिन के आसपास हो चुकी है, उस समय भी पोटास की मात्रा नहीं डाल पाए हैं। तो इस समय किसान भाइयों आपको पोटास की पूर्ति ज़रूर कर देनी चाहिए, जिससे उसमें दानों का भराव जो है वो बहुत अच्छी प्रकार से होता है। दाना हमारा मोटा बनेगा, वजनदार बनेगा, तभी अच्छी सी पैदावार देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे आप ज़रूर कर दीजिए। जो सही टाइम होता है किसान भाइयों, बालियाँ निकलने के पहले का टाइम जो हमारी गबोट अवस्था में यानी तने में बालियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, उस समय किसान भाइयों आप ज़रूर कर देना चाहिए। तो किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो नीचे आप कमेंट कीजिए, लेकिन उससे पहले जो भी किसान भाई चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाकर ऑल कर लीजिए, इससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहेगा। और वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार।